हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की लव टैरो रीडिंग। और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की लव टैरो रीडिंग।
तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Aries, और आपके लिए यहाँ पे देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं फेलियर, लिमिटेशन एंड सफरिंग। और देखिए ये तीनों ही कार्ड्स किसी लेवल पे किसी तरीके के इश्यूज और मसलों की बात करते हैं। और सबसे पहली बात Aries, इन कार्ड्स को देख के आपने परेशान नहीं होना क्योंकि मंथली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं। और देखिए ये तीन कार्ड्स एक हिस्सा है पूरी रीडिंग का, अभी बहुत सारे कार्ड्स हैं और बहुत सारी चीज़ें अनफोल्ड होंगी। तो सबसे पहली बात देखिए डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन के लिए कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं। सबसे पहला कार्ड यहाँ पे फेलियर है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि कोई चीज़ आप चाह रहे थे या फिर कोई चीज़ के लिए आपने पीछे काफ़ी एफर्ट्स लिए, उसी से ही रिलेटेड आपको सक्सेस नहीं मिला। और देखिए ये भी थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner से मिलना चाह रहे थे, कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner को किसी चीज़ के लिए कन्विंस कर रहे थे, कुछ के लिए हो सकता है कि आप इस Relationship को ही एंड करना चाह रहे थे, कुछ के लिए हो सकता है आप मैरिज चाह रहे थे। तो फिर से देखिए सबके लिए डिफरेंट चाहत हो सकती है, यानी कि डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिनके लिए आप एफर्ट कर रहे थे या फिर अगेन आप चाह रहे थे और उसी से ही रिलेटेड आपको सक्सेस नहीं मिला। और देखिए यहाँ पे लिमिटेशन का कार्ड कहता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि बहुत you know restrictions हैं, आप फ्रीली कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं, आप अगेन मैं कहूँगी कि खुल के कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए ये रिस्ट्रिक्शंस, ये लिमिटेशंस भी सबके लिए डिफ़र कर सकती हैं, कुछ के लिए एक्सटर्नल हो सकती हैं सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस की तरफ से, कुछ के लिए कोई इंसान हो सकता है, कुछ के लिए सोसाइटी हो सकती है, कुछ के लिए आपके ही थॉट प्रोसेस, आपके ही बिलीफ सिस्टम की वजह से अगेन ये रिस्ट्रिक्शंस, ये लिमिटेशंस आप महसूस कर रहे हैं। और जो भी हो Aries, कहीं फिर से मैं कहूँगी बहुत बंधा हुआ आप महसूस कर रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि फ्रीली अगेन आप कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। और इसीलिए सफरिंग का कार्ड कहता है कि आप परेशान भी हो रहे हैं। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए जो भी हो, कहीं सरफेस लेवल के लिए थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि या तो आप बहुत ज़्यादा अपने प्रोफेशनल फ्रंट, अपने करियर पे फोकस कर रहे हैं, कहीं you know बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर इसी चीज़ को लेकर आप अपने क्लोज वंस के साथ ज़्यादा डिस्कस कर रहे हैं, या फिर आप किसी से गाइडेंस काउंसलिंग ले रहे हैं, या फिर आप किसी को गाइडेंस काउंसलिंग एडवाइस दे रहे हैं। और देखिए यहाँ पे हैंगमैन का कार्ड कहता है कि चीज़ों को डील करने का अपना नज़रिया भी आप बदलना चाह रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि चीज़ों को देखने का भी नज़रिया, परसेप्शन आप बदलना चाह रहे हैं। कहीं you know willingly कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस, कुछ एडजस्टमेंट्स आप करने के लिए रेडी दिख रहे हैं, हालांकि साथ ही साथ एक स्टक फीलिंग में भी आप रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर एक स्टक फीलिंग आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कहीं एंड में के लिए यहाँ पे एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है बहुत ही लॉजिकली आप हर चीज़ को डील कर रहे हैं, कहीं एक क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं, कहीं एक फाइटिंग स्पिरिट भी रहती हुई दिख रही है, नए-नए आइडियाज़ भी आपके माइंड में आ रहे हैं कि कैसे जो भी मसले हैं उनको आप डील कर सकते हैं। एंड इन द प्रोसेस कुछ चीज़ों से एक डिटैचमेंट आ रही है या फिर एक डिटैचमेंट आप लाना चाह रहे हैं, क्योंकि देखिए एस ऑफ सोर्ड्स के नीचे सफरिंग का कार्ड है, तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी मसले हैं, उनको अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाह रहे हैं या फिर नहीं होने दे रहे हैं। आप इन्हीं मसलों के साथ एक डिटैचमेंट चाहते हुए या फिर रखते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Aries की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ सोर्ड्स। और देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड टैरो में कहीं अनफेयर एनर्जीज की बात करता है, किसी लेवल पे किसी तरीके का इनजस्टिस भी होने की बात करता है, और कुछ ऐसा ही आपके Partner भी कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में महसूस करते हुए दिख रहे हैं।
और यहाँ पे मैं फिर से कहूँगी Aries कि ये जनरल रीडिंग है तो ये अनफेयर एनर्जीज, ये इनजस्टिस सब Aries के Partner के लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ Aries के Partner के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकती हैं जो कि इतने फेवरेबल नहीं हैं, जिनकी वजह से ऐसी एनर्जीज में आपके Partner हैं। कुछ के लिए उनके you know close circle में से कोई इंसान हो सकता है और कुछ के लिए Aries आपका कोई बिहेवियर हो सकता है। फिर से मैं कहूँगी कोई भी रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से आपके Partner एक अनफेयर एनर्जीज महसूस कर रहे हैं, एक इनजस्टिस महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे डिसेप्शन का कार्ड भी कहीं एक चीटिंग वाली एनर्जीज की बात करता है। और देखिए चीटिंग मैंने हमेशा कहा है कि थर्ड पार्टी ही नहीं होती है। चीटिंग देखिए जब आपको लगता है कि आप ये चीज़ डिज़र्व करते हैं, आपको नहीं मिल रही है, उसको भी हम चीटिंग कहते हैं। और जो रीजंस अभी मैंने फाइव ऑफ सोर्ड्स के लिए दिए, यानी कि सोसाइटी हो गई, सिचुएशन हो गई, सर्कमस्टांसेस हो गए, कोई इंसान हो गया, Aries आपका कोई बिहेवियर हो गया, फिर से देखिए कोई भी चीज़ हो सकती है जिसकी वजह से मन ही मन एक चीटिंग वाली भी फीलिंग आपके Partner को आ रही है। लेकिन देखिए जो भी हो, यहाँ पे ट्रस्ट एंड द सन के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत विल पावर, बहुत डिटर्मिनेशन के साथ हर चीज़ को डील कर रहे हैं। ट्रस्ट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है एक विश्वास उनको अपने ऊपर, आपके ऊपर, या फिर जिस गॉड को वो मानते हैं उनके ऊपर है, जिसके बेसिस पे वो आगे बढ़ते जा रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि जो भी हो, कहीं बहुत एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक पॉजिटिविटी के साथ हर चीज़ को डील कर रहे हैं। और जो भी इश्यूज़ हो रहे हैं कहीं उनको अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं, कहीं एक खुशी, एक हैप्पीनेस भी महसूस कर रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि एक खुशी, एक हैप्पीनेस में रहते हुए दिख रहे हैं। जो अच्छी चीज़ें हैं उन पे फोकस कर रहे हैं और उनको ही इंजॉय करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए एंड में के लिए यहाँ पे फुलनेस एंड एम्प्रेस के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज उनके लिए रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे देखिए एक कंप्लीशन वो फील कर रहे हैं, जहाँ पे एक प्रॉस्पेरिटी, एक अबंडेंट एनर्जीज वो महसूस कर रहे हैं। देखिए इस कार्ड में भी दो बर्ड्स खुले आसमान में फ्लाई कर रही हैं और ऐसी ही एनर्जीज उनके लिए रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे उनको ऐसे लग रहा है कि जैसे पूरा जहान उनको मिल गया हो। और देखिए द एम्प्रेस का कार्ड भी कहीं एक पॉजिटिव आउटकम की बात करता है, पॉजिटिव रिजल्ट की बात करता है, कहीं लव, प्यार, मोहब्बत की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही आपके Partner भी Aries महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया ये कार्ड लव, प्यार, मोहब्बत की बात करता है, तो ये एनर्जीज थोड़ी-थोड़ी सब Aries के Partner के लिए डिफर करेंगी।
कुछ Aries के Partner के लिए हो सकता है कि आपके लिए बहुत एक लव केयर वो महसूस कर रहे हैं, या फिर उनकी तरफ से बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज आपके लिए हैं। और कुछ Aries के Partner के लिए हो सकता है कि आपकी तरफ से बहुत एक लव केयर वो महसूस कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि सेल्फ लव पे Aries आपके Partner बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और अब देखते हैं Aries की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है विटनेस, और ये कार्ड कहता है कि कहीं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, एक स्टैंड स्टिल सी पोजीशन में आते हुए दिख रहे हैं, और जो भी चीज़ें एक्सटर्नली हो रही हैं उनको इस Relationship पे या फिर you know खुद पे इफ़ेक्ट होने नहीं दे रहे हैं। क्योंकि देखिए हमने आप दोनों के ही कार्ड्स में देखा कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं। आपके लिए यहाँ पे फेलियर, सफरिंग के कार्ड्स हैं, आपके Partner के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। देखिए जो भी इश्यूज, जो भी मसले हो रहे हैं, अगेन उसको आप लोग दोनों ही थोड़ा सा पॉज लेके बहुत ही स्मार्टली डील करना चाह रहे हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड बहुत एक मैनिपुलेटिव एनर्जीज की बात करता है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है, और ऐसे ही इन्हीं मसलों को अगेन आप लोग डील करना चाह रहे हैं। और देखिए इन द प्रोसेस हो सकता है कि ओवर कॉन्फिडेंट या अंडर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग भी रहते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए मिड मे के लिए यहाँ पे importance and six of swords के कार्ड्स कहते हैं कि एक डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है। और देखिए ये डिस्टेंस अगेन सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ लोगों के लिए फिज़िकल लेवल पे हो सकता है जहाँ पे Aries या तो आप आउट ऑफ सिटी ट्रैवल कर रहे हैं, यानी कि अगर आप दोनों एक ही सिटी में रहते हैं तो अगेन आप दोनों में से एक जन सिटी से बाहर जा रहे हैं, या फिर देखिए किसी भी तरीके का एक फ़िज़िकल डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आ रहा है। और कुछ Aries के Partner के लिए हो सकता है कि भाई वो ट्रैवल कर रहे हैं, या फिर इमोशनल मेंटल डिस्कनेक्ट आ रहा है, या फिर इमोशनल मेंटल लेवल पे एक डिस्टेंस आ रहा है। और डीपर लेवल के लिए इम्पोर्टेंस का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एक दूसरे की कैपेबिलिटीज़, एक दूसरे की पोटेंशियल को भी डाउट कर रहे हैं। और कुछ लोगों को लिटरली ऐसे लग सकता है कि भाई इस Relationship में वो पोटेंशियल ही नहीं है कि जैसे आप चाह रहे हैं वैसे चीज़ें हों। और देखिए यहाँ पे एंड में के लिए Waiting and king of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आप दोनों ही किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं और देखिए इंतज़ार भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि एक दूसरे से मिलने का इंतज़ार कर रहे हैं और यहाँ पे हमने देखा भी Aries की आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहे हैं या फिर देखिए मैरिज या फिर इस Relationship के नेक्स्ट लेवल पे जाने का इंतज़ार कर रहे हैं, किसी न्यूज़ फ़ोन कॉल मैसेज का इंतज़ार कर रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी वेटिंग का कार्ड इंतज़ार की बात करता है और ये जनरल रीडिंग होती है तो ये इंतज़ार सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफ़र करेगा। एंड देखिए इसीलिए या फिर अदरवाइज भी किंग ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक लो एंथुजियाज्म, एक लो एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। और कुछ Aries और उनके Partner के लिए ये भी हो सकता है कि बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली जो भी चीज़ें हैं उनको अपफ्रंट होकर डील करना चाह रहे हैं, लेकिन उतना करेजियसली, उतना बोल्डली अपफ्रंट होकर चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं। तो ये थी Aries आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।